सपना को Ghar kyon shift karna pada, क्यों उसे Ghar kyon shift karna pada, कहाँ उसको Ghar kyon shift karna pada, तो ये सब मैं अपने व्लॉग में जानकारी दूंगी आपको। वीडियो पूरा पूरा देखना, कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करना, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड, कैसे आशा करते हो आप सब अच्छे होंगे। मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से welcome है। और जैसे कि आपको पता ही है कि सपना ससुराल से आई थी, तो उसने ग्वालियर में एक फ्लैट में रूम लिया था रेंट पे, तो उससे वो छोड़ना पड़ा। और क्यों छोड़ना पड़ा वो मैं आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स क्या है ना, वहाँ पर उसकी मम्मी को उसके पास रहना पड़ रहा था या फिर पापा भाई, तो उससे क्या है जो उसके मैके वाली फैमिली थी वो भी डिस्टर्ब हो रही थी। क्योंकि देखो भाई, जो भाभी हैं उनको भी आ, सास चाहिए, और क्योंकि उनके भी बच्चे हैं और उनके बच्चों को दादी बाबा पूरी फैमिली चाहिए, पापा भी चाहिए, तो क्योंकि वहाँ भी काम है उनका, बेचारों का इतना बड़ा काम नहीं है, सिंपल से आदमी है वो भी। तो इसीलिए उन्होंने ये डिस्कस किया है कि सपना को आ, जो उसका गांव पड़ता है, मैका पड़ता है, क्यों ना कि वो मतलब वहीं पे उसके आसपास जो सिटी है वहीं एक रूम ले, फ्लैट ले, जो भी उसे अच्छा सा मिले। और ये उसे ज़्यादा रेंट का भी पड़ रहा था। एक तो उसने गाड़ी ली है अभी अभी, और गाड़ी का रेंट देखो, गाड़ी की किस्त भी जाती है क्योंकि उसने लोन पे ली है, और फिर जो फ्लैट है उसका किराया भी इतना देना, तो वो सब मैनेज नहीं कर पा रही थी। और सबसे बड़ी बात है कि उसे उसके पास कोई ना कोई परमानेंट रहना था, तो इसलिए उसने क्या किया कि उसने रूम जो घर लिया, जो शिफ्ट किया है, वो जस्ट उसके जो मायका है उसके पास ही कर लिया। अब उसे क्या होगा उस, और क्योंकि जो उसका मायका है ना, वहीं पे सब उसके रिश्तेदार भी रहते हैं, आसपास ही उसकी बहनें भी रहती हैं बड़ी, तो उसे उससे ये फ़ायदा हो जाएगा कि अगर बाय चांस मम्मी बिज़ी हैं, उसके पास नहीं आ सकती है, तो उसकी बहन आ सकती है, या वो फिर वो बहन के पास जा सकती है, और या फिर पापा आ सकते हैं, भाई आ सकता है, कोई भी आ सकता है। अब देखो ग्वालियर में इतनी दूर आना बहुत बड़ी बात है, सबको अपने काम छोड़कर आना पड़ता है। और सपना भी अपने बच्चों के साथ अकेले नहीं रह सकती, दो बेटियों के साथ उसको भी किसी ना किसी की सपोर्ट चाहिए, क्योंकि इतने बड़े शहर में और फ्लैट में ऐसे सेफ नहीं है, हर टाइम कोई ना कोई उन्हें अपने पास चाहिए होता है। तो फ्रेंड्स कुछ लोगों ने ये भी बोला है कि सपना वापस अपने ससुराल जा रही है सामान लेकर। ऐसा नहीं है, वो सामान लेकर अपने ससुराल नहीं जा रही है। मैंने यही क्लियर करने के लिए वीडियो बनाई है। वो जो उसका मायका है उसके ही आसपास उसने एक घर लिया है, जो ऊपर का भी है नीचे का भी है, फर्स्ट और सेकंड फ्लोर का है, और वहाँ पे वो अपनी बेटियों के साथ रही है। अभी क्या है वो थोड़ा डिस्टर्ब है, ये तो आपको पता ही है, और इतना उसका अपना खुद का घर नहीं होगा, इतना ऐसे ही थोड़ी दिक्कत चलती रहेगी, तब उसका खुद का घर हो जाएगा तो वो भी सेटल हो जाएगी। और अब भगवान से यही प्रे करो कि वो जल्दी से सेटल हो जाए और जल्दी से मतलब उसे एक अच्छा सा घर मिल जाए जो ज़्यादा महंगा ना हो। देखो फ्रेंड्स, सस्ता तो नहीं मिलेगा क्योंकि आजकल महंगाई बहुत है और फिर उसने गाड़ी भी ली है। यूट्यूब से वो बेचारी इतना थोड़ा ही कमा रही होगी कि एकदम से घर भी ले लेगी। घर ले लेगी, वो मिल जाएगा उसे जल्दी ही, बट इतनी जल्दी नहीं मिलेगा। अभी तो गाड़ी ली है उसने क्योंकि गाड़ी की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी उसे, क्योंकि दो छोटे छोटे बच्चे हैं, उनका फिर कहीं जाते हैं तो सामान भी हो जाता है और अगर गाड़ी रेंट पे करो तो वो बहुत किराया लेते हैं। और ऐसे ऑटो या बस से हर जगह जाना सेफ़ नहीं होता है छोटे बच्चों के साथ में तो ये उसके साथ प्रॉब्लम थी। इसलिए उसने अपने मम्मी पापा के पास ही कोई सिटी पड़ती होगी, उसने अभी क्लियर नहीं किया है और करना भी नहीं चाहिए क्योंकि आपको पता है सबकी प्राइवेसी होती है और प्राइवेसी रखनी भी ज़रूरी होती है। वो अकेले रहती है और सास ससुर से अलग रहती है। सास ससुर ने तो उसे घर से तब से निकाला, तब से देखो वो कितनी मतलब फिर भी बहुत ही स्ट्रोंग है वो, उसने सब कुछ कितने अच्छे से हैंडल कर लिया है। उसका अपनी बेटी का एडमिशन भी करा दिया था, अब उसे एडमिशन दोबारा से कराना पड़ेगा। आज भी चलो वो छोटी है तो इसलिए अभी चेंज करने में कोई दिक्कत नहीं है, कल वो बड़ी हो जाएगी, फिर स्कूल ऐसे रोज़ रोज़ चेंज नहीं होंगे। तो इसलिए अभी क्या है ना, शुरू शुरू में जितनी वो दिक्कत झेल रहे हैं वो झेल रहे हैं, बाद में वो सब बहुत अच्छे से उनका सेटल हो जाएगा, ये हम लोगों को भी विश्वास है। और आप फ्रेंड्स, आपको कैसा लगता है सपना का वीडियो, क्या सी उसकी फैमिली लगती है, जैसे उसके मम्मी पापा उसको सपोर्ट कर रहे हैं, उनका सपोर्ट करना आपको कैसा लगता है, कैसे मैं छोटी छोटी सी मासूम बच्चियाँ आपको कैसी लगती हैं, comments कर कर बताना और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ज़्यादा से ज़्यादा। फिर मिलेंगे हम अगले ब्लॉग में ऐसे ही। Bye bye.